स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
टी ट्वेंटी फॉर्मेट है, गेंदबाजों की पिटाई भी काफ़ी होती है, लेकिन चैंपियन गेंदबाज वही होता है जो मैच में वापसी करता है। और ऐसे ही गेंदबाज मेरे साथ इस समय बैठे हैं Kuldeep Yadav, जिन्होंने Delhi Capitals के खिलाफ आखिरी ओवर डाला, क्योंकि Kuldeep पहले दो ओवरों में पिटाई भी काफ़ी हुई थी, तीस पैंतीस रन शायद खाए थे आपने, लेकिन उसके बाद आखिरी ओवर डालना और Super Over तक मैच लेकर जाना वो बड़ी एक कामयाबी थी।
बिल्कुल बिल्कुल। फर्स्ट टू ओवर्स में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हुआ क्योंकि जैसा मैं चाह रहा था, जो मैं प्लान कर रहा था वो उतना प्लान मैं एग्जीक्यूट नहीं कर पाया और उसके वजह से रन पड़ गए और उसके बाद कम बैक करना डिफ़िकल्ट था। मेरे दिमाग में यही था कि शायद जब भी मैं बॉल करूँगा तो मुझे विकेट निकाल के देने हैं। मेरे दिमाग में हमेशा रहता है कि मैं विकेट के लिए बॉलिंग करूँ और फर्स्ट जब फर्स्ट ओवर में डाला मैं विकेट के लिए गया पर शायद मेरे हाथ में विकेट नहीं लगी उसलिए रन पड़ गए। तो जब सेकंड स्पेल में आया तो मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंट था अपने प्लान्स को लेके कि हाँ मुझे ऐसे बॉल डालनी है। और जब लास्ट ओवर डाल रहा था तो मेरे लिए छः रन बहुत थे। मैंने सोचा कि मेरे छः छः रन बहुत है क्योंकि मुझे इतना पता था कि मैं बाउंड्री नहीं दूँगा, एक रन जा सकता है या दो रन भी जा सकते हैं। कोशिश करूँगा एक दो बॉल स्पिन कराऊँ, डॉट करा दूँगा तो गेम आ जाएगा। तो मेरे दिमाग में वही था और लास्ट वैसे हुआ, बॉल को स्पिन करा रहा था जिसकी वजह से एक दो बॉल डॉट हुई और एक Super Over तक गेम गया।
छह रन बहुत थे आपने कहा,
छः रन मेरे लिए उस टाइम मुझे ऐसा लगा था कि छः रन लिए मेरे ठीक है। मैं सोच रहा था कि आठ नौ रन होते तो, तो मैं आराम से मैच जीत सकते थे, पर उस टाइम मुझे छः रन भी लग रहे थे कि मैं इस पर डिफेंड कर सकता हूँ।
पर वो अराउंड द विकेट आना, थोड़ा वाइडर ऑफ द क्रीज, वो सब प्लान का हिस्सा था।
बिल्कुल बिल्कुल, बॉल को टर्न कराने का सोच रहा था क्योंकि बॉल टर्न हो रही थी और आपको हमेशा प्लान करते रहना। टी ट्वेंटी ऐसा फॉर्मेट है, IPL एक ऐसा बड़ी स्टेज है, बहुत जल्दी क्रिकेट चेंज होती है, तो अच्छे प्लेयर होते हैं स्पिन को खेलने के लिए और ग्राउंड भी छोटे हैं तो एक साइड हमेशा छोटी रहती है बाउंड्री, तो डिफ़िकल्ट रहता है, पर आपको हर चीज़ में परफॉर्मेंस आपको करना ही है। और राउंड द विकेट आना बहुत अच्छा डिसीजन था मेरे लिए क्योंकि राउंड द विकेट से मुझे अच्छा एंगल मिल रहा था बॉल टर्न होने का। तो इट्स ऑल अबाउट प्लानिंग कि आप कितना अच्छा सोचते हो, कितना अच्छा अपना माइंड चलाते हो। अगर आप दो ओवर में इतने रन खा जाओ उसके बाद कम बैक करो, बड़ी चीज़ होती है।
अनफॉर्चुनेटली मैच के क्या जीत नहीं पाया, लेकिन तीन मैच हुए हैं, उसमें से दो आपने बड़ी शानदार शुरुआत करी है टूर्नामेंट की और दो मैच आपने जीते हैं। किस तरह से अभी तक देख रहे हैं? अर्ली डेज हैं लेकिन फिर भी शुरुआत ठीक हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल, जिस तरह से टीम का माहौल है, you know काफ़ी अच्छी तरह से क्रिकेट खेल रहे हैं और बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन बना हुआ है टीम का। अभी स्टार्ट है, अच्छे अच्छे मैच जीते हैं, दो फर्स्ट गेम बहुत अच्छा मैच जीते, सेकंड गेम अच्छा जीते, थर्ड गेम अनफॉर्चुनेटली हमारे हाथ से निकल गया, पर हमने अच्छा अच्छा फाइट फाइट बैक किया गेम में, अच्छे अच्छी तरह से लड़े और उसके बाद इस इट्स ऑल अबाउट कि अब आने वाले गेम में हम कैसा परफॉर्मेंस करते हैं, जिस तरह की परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जिस तरह से टीम टीम का कल्चर है, टीम का भी कॉम्बिनेशन बन रहा है, वो होपफुली आगे आने वाले मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे।
अच्छा Kuldeep, आंद्रे रसल ने क्या ज़बरदस्त बैटिंग करी है इस टूर्नामेंट में अभी तक, खिला क्या रहे हैं उनको आप?
नहीं नहीं, बहुत अच्छा साइन है टीम के लिए क्योंकि जिस नंबर पर बैटिंग करते हैं और अगर वो दस ओवर खेलते हैं तो जैसे कि कल भी हुआ सिक्सटी फाइव फॉर फाइव से दस ओवर में, उसके बाद लास्ट टेन ओवर्स में वन ट्वेंटी फाइव रन बने, वन ट्वेंटी रन बने। तो अनबिलीवेबल हिटिंग जो भी तीनों मैचों में आपने देखा है, और उनके स्लॉग में जो भी बॉल मिलती है वो सीधा बाहर ही जाती है। तो अच्छा साइन है टीम के लिए।
वर्ल्ड कप में इनके खिलाफ आपने गेंदबाजी करनी है।
वर्ल्ड कप में इंडिया के लिए जब खेलता हूँ मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन भी बैटिंग कर रहा है, और अलग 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 प्रेशर रहता है कंट्री के लिए खेलना और IPL खेलना, फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेलना। और जब आप कंट्री के लिए खेलते हैं तो बहुत प्रेशर फील होता है। आप बैटिंग के बाद गए, आप बॉलिंग के बाद गए, तो मुझे, मैं इतना सेटल हूँ टीम में, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है वहाँ पे, मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करता हूँ। और रसल ऐसा प्लेयर है कि स्पिनर्स पे ज़्यादा अटैक नहीं करते हैं, जैसे कि आपने देखा है, वो हमेशा सोचते हैं कि जो भी बॉल उनको डिफिकल्ट लगता है वो सिंगल लेके नॉन स्ट्राइकर पर जाने की कोशिश करते हैं। तो मुझे किसी से डर नहीं है, अगर वो छक्के भी मारते हैं तो मेरे पास चांस है उन्हें आउट करने का। तो होपफुली अगर वर्ल्ड कप में मिलते हैं तो हम इनको आउट करना चाहेंगे।
एक चीज़ आपने बड़ी अच्छी कही कि विकेट लेने की आप हमेशा कोशिश करते हैं, और ये जो है ये खासियत जो है ये पिछले डेढ़ दो साल में हमने देखा, आपने जब से इंडिया के लिए जब खेल रहे हैं विराट कोहली के उसमें ये है, उन्होंने जो कॉन्फिडेंस दिया कि विकेट लो, रन पड़ते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन विकेट लो, क्योंकि विकेट ही रनों पर रोक लगाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल, कल भी आप देखिए अगर विकेट नहीं गिरते तो वो लोग ईजी से आराम से जीत रहे थे, पर अठारह बॉल अठारह रन चाहिए थे, you know जैसे दो विकेट गिरे वैसे ही बैकफुट पे आ गए, वैसे ही एक दो बॉल डॉट आती हैं। तो मैं हमेशा मैं सोचता हूँ कि वो विकेट निकाल के देता हूँ, पर IPL एक ऐसा फॉर्मेट है जहाँ पे आपको रन पड़ जाते हैं कभी-कभी, फिर आप सोचते हो कि आपने क्या गलत कर दिया, फिर आपके माइंड में बहुत सी चीज़ें आती हैं कि आपको डॉट करना चाहिए या फिर डिफेंडिंग मोड में चले जाना चाहिए। पर मुझे ऐसा लगता है कि वो चीज़ उस टाइम के लिए अच्छी है जब आपको टीम की ज़रूरत है। पर अगर आप, मैं जब मैंने स्टार्ट किया था मुझे ऐसा लगा था कि अगर इनमें से कोई एक आउट हो गया तो शायद मैं अपनी तरफ गेम कर सकता हूँ। तो मेरा प्लान हमेशा क्लियर रहता है कि अगर पहले विकेट नहीं मिलता है तो फिर मैं सोचता हूँ कि मुझे दूसरा प्लान क्या करना है।
इस बार IPL है, विकेट के पीछे तो धोनी नहीं होते, दिनेश कार्तिक होते हैं, ये भी बड़ा आप में फेथ बड़ा शो करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, और डीके भाई पूरा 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 सपोर्ट करते हैं और काफ़ी बैक करते हैं। और जब भी इंडिया के लिए खेलते हैं तो माही भाई हमेशा रहते हैं, तो वो हमेशा गाइड करते रहते हैं। तो दोनों की पर्सनालिटी अलग है पर काम दोनों के एक ही जैसे हैं।
आपके पार्टनर जो इंडियन पार्टनर हैं, चाहल की परफॉर्मेंस पर भी नज़र रख रहे हैं आप?
बिल्कुल, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अभी पर्पल कैप होल्डर हैं, तो मैं कोशिश करूँगा उनको कैच करूँ आज जल्दी से जल्दी।
कल मैच से पहले आपने शेन वॉर्न से बात करी, लगातार बातचीत करते रहते हैं उनसे और टिप्स लेते रहते हैं, और ऑस्ट्रेलिया में भी उनसे मिले थे आप।
बिल्कुल बिल्कुल, वो एक ऐसे पर्सन है जिनकी वजह से मैं क्रिकेट स्टार्ट की, जिनकी वजह से मुझे खेलने का पैशन आया कि हाँ मैं उनकी तरह बॉलिंग कर सकता हूँ। तो फिर उसके बाद जब आ, आपका लेजेंड, आपके जो आइडल हैं, आप जो उनको आपने बचपन से देखा हो, आपसे बात करे हो तो हमेशा से अच्छा ही लगता है। और ऑस्ट्रेलिया टूर में भी काफ़ी हमने बात की, उसके बाद हम मैसेज पे बात करते रहते हैं और बहुत अच्छे फ्रेंड हैं। तो मैं जो भी मुझे क्लियर होना करना होता है मैं उनसे बात कर लेता हूँ। तो बस अच्छी अंडरस्टैंडिंग है और सपोर्ट अच्छा करते हैं।
एक और शख्स हैं माइक हॉन, जिनकी आप बड़ी तारीफ़ करते हैं, लगातार कई सालों से उनके साथ काम भी कर रहे हैं, उन्होंने क्या चेंज लेकर आया आपके अंदर?
आ, मैं आठ साल हो गया मैं उनको जानते हुए, आठ या नौ सात साल हो गए हैं। मैं जब मैं के मुंबई इंडियंस में था, मैं उनसे फ़र्स्ट टाइम मिला था, तब मैं एक बच्चा था गोलू मोलू सा, तो उन्होंने मुझे देखा है छोटे से बड़ा होते हुए तक, और वो हमेशा प्राउड फील करते हैं यू नो. और मैं उनको देख के छोटी छोटी चीज़ें सीखा हूँ कि हाँ मैं कैसे और टफ हो सकता हूँ। ऐसी कभी सिचुएशन आती है कि मैं कभी कभी होता है प्लेयर ही डल हो जाता है, फिर आप गिव अप कर देता है, पर मैं उनकी वजह से बहुत टफ हुआ हूँ और मैं सिचुएशन को हैंडल करना सीख गया हूँ कि हाँ मेरे लिए कोई चीज़ अच्छी नहीं हो रही उस टाइम पे, थोड़ा वेट करता हूँ शायद और एफर्ट उसके बाद नेक्स्ट टाइम एफर्ट करता हूँ तो मेरे लिए हो जाती है। तो बहुत सारे ऐसे मैच हुए हैं जहाँ से मैंने कम बैक किया है, जहाँ से मैंने रन दिए हैं, उसके बाद मैंने कम बैक किया है। तो तो ये यही इनकी वजह से सिर्फ हुआ है कि हमेशा बिलीव करना अपने आप में, और सबसे बड़ा किसी भी प्लेयर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में बिलीव, सेल्फ बिलीव करना। और मैं काफ़ी टच में रहता हूँ उनके, अभी भी थे साथ में, काफ़ी बात बात की हमने, तो मैं काफ़ी उनके टच में और काफ़ी शेयर करता हूँ उनसे अपने आइडिया।
अच्छा, क्योंकि अगले कई महीनों तक लगातार आपने क्रिकेट खेलनी है और वर्ल्ड कप भी आ रहा है, लेकिन ऐसे में IPL में day in day out travelling, फिर मैच, ज़्यादा वक्त नहीं अपने लिए, किस तरह से मैनेज करते हैं वर्कलोड अपना?
बिल्कुल, फिटनेस पे ज़्यादा ध्यान रख रहा हूँ और खाने पे अच्छी डाइट ले रहा हूँ और, और अच्छी तरह से सो रहा हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, और रिकवरी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद स्ट्रेट अवे वर्ल्ड कप है, तो गेम भी बहुत जल्दी जल्दी आने वाले हैं। अभी एक दो मैच के बाद गेम जल्दी जल्दी है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने आप को रिकवर कैसे करना है, तो उसके लिए अच्छा खाना और अच्छी अच्छी नींद बहुत ज़रूरी है।
तो लगातार, क्योंकि हमें डर भी रहता है जब भारतीय खिलाड़ी खेल रहे होते हैं कि सब ठीक ठाक रहें, क्योंकि जब जस बुमराह को भी चोट लगी थी, काफ़ी सब लोग वरीड हो गए थे कि कोई ऐसा खिलाड़ी चोटिल नहीं होना चाहिए जो हमारे मैच विनर है, जैसे कि आप होंगे हमारे वर्ल्ड कप।
नहीं, बिल्कुल हमेशा ऐसा, बिल्कुल अपने आप को प्रोटेक्ट रखना बहुत ज़रूरी है, at the same time effort भी करना ज़रूरी है जिसके लिए आप जाने जाते हो, जिसके लिए आप खेल रहे हो। तो मेरा यही प्लान है कि अपने आप को फिट रखूँ और ये है कि अच्छी तरह से मेंटेन रखूँ अपने अपने अपना अपनी ट्रेनिंग को रेगुलर करते रहूँ और अपनी डाइट को अच्छी तरह से मेंटेन रखूँ।
ये फिजिकली हुआ, मेंटल फटीग भी हो जाता है कभी-कभी।
बिल्कुल बिल्कुल, पर IPL ऐसा गेम है क्योंकि आपके पास इतने जल्दी जल्दी चैलेंजेस आते हैं तो आप ज़्यादा फोकस रखते हैं गेम में, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. IPL भी एक अच्छा IPL भी अच्छा पेज है बिफोर द वर्ल्ड कप की आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी, जिससे आप थोड़ा और टफ हो जाएंगे, तो वो आपको वर्ल्ड कप में काम आएगी।
जिस तरह से आप खेल रहे हैं और आपकी टीम ने भी अच्छी शुरुआत करी है, उम्मीद है कि आप फाइनल तक जाएंगे और अगर फाइनल तक जाते हैं सिर्फ दस दिन का वक्त मिलेगा इंग्लैंड जाने से पहले।
बिल्कुल, दस दिन भी काफ़ी है मेरे लिए क्योंकि उसके बाद मुझे चार पाँच दिन सर के साथ बॉलिंग करनी पड़ेगी और वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि वर्ल्ड कप के जैसे ही IPL ख़त्म होगा मुझे दस दिन में अपने आप को प्रिपेयर करना है वर्ल्ड कप के लिए, तो उसको देखते हुए अपनी प्रिपरेशन करूँगा।
आखिरी सवाल, अभी शाहरुख रहे थे ईडन गार्डन्स पर, टीम के साथ रहते हैं तो जज्बा भी काफ़ी ऊंचा रहता है, हौसला रहता है टीम में।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत काम और बहुत हम्बल पर्सन है और हमेशा मोटिवेट करते हैं किसी भी किसी भी यंगस्टर को और और बहुत चिल्ड आउट पर्सन है, क्रिकेट को अच्छी तरह से समझते हैं और हमेशा बेस्ट देने की बात करते हैं, ज़्यादा वरीड नहीं करते हैं कि परफॉर्मेंस कैसा हुआ, क्योंकि सबको उनको पता है कि प्लेयर अपना एफर्ट दे रहे हैं और तो बहुत नॉर्मल रहते हैं और सपोर्ट करते हैं एक दूसरे को। क्रिकेट की बहुत अच्छी नॉलेज है उन्हें।
अभी तक आपके लिए IPL का स्टैंड आउट मोमेंट क्या रहा है, अगर अपनी टीम का नहीं हो या कोई भी हो, जो आपके लिए सबसे अभी तक जो हुए मैचेस जो आपको
I think first first game में आंद्रे रसल ने जिस तरह से बैटिंग की, उसके बाद ऋषभ ने जो मुंबई में बैटिंग की, कुछ ऐसे परफॉर्मेंस हैं जो आपको देख के लगता है कि हाँ चेंज कर सकते हैं। और मेरी परफॉर्मेंस भी लास्ट मैच में दो ओवर में चौंतीस पैंतीस रन खाने के बाद लास्ट ओवर में सेवन रन देना, वो मेरे लिए था कि मैं कर सकता हूँ, मैं बिलीव था मेरे ऊपर, मैं अपने अपने अंदर मैं बिलीव किया उस टाइम पे, शायद उसकी परफॉर्मेंस हुई।
बातें होती रहती हैं, जैसे आपने ऋषभ का जिक्र किया,
बिल्कुल अच्छे फ्रेंड है ऋषभ, मेरा काफ़ी अच्छा फ्रेंड है। और मैच के बाद
कभी कभी लगता होगा यार ये शॉट क्यों खेल लिया तूने यार, तू बना रहा था अच्छे रन तो खेलता रहा।
नहीं, मैं उस टाइम मैंने नहीं बोला क्योंकि मुझे उसको आउट करना था और मेरे दिमाग में था कि मैं उसको आउट कर सकता हूँ, मेरा प्लान क्लियर था उसके लिए। और मैच के बाद हंसी मजाक हमारी काफ़ी बात होती रहती है, तो काफ़ी इंजॉय करते हैं क्योंकि इंडिया की टीम के साथ खेलते रहते हैं तो बॉन्डिंग बहुत अच्छी है।
चलिए Kuldeep, आज तक से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, हमेशा मज़ा आता है आपके साथ बातचीत करने के लिए और आने वाले मैचेस के लिए all the best.
Thank you so much sir.